Hello friends, welcome to my channel Ram technical help. So friends, अगर आप जब भी आपका laptop स्टार्ट कर रहे हो तो अगर आपको ये error आपके laptop के अंदर आ रहा है, ये error आपको कैसे ठीक करना है, कैसे ये प्रॉब्लम आपको फिक्स करना है, हम लोग स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो laptop, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग जो ये वार्निंग मैसेज है hard drive not installed error कैसे आपको फिक्स करना है ये जानेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपको ये error यहाँ पर अगर आ चुका है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक कंटिन्यू का एक आपको ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर जस्ट आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जो आपका laptop या डेस्कटॉप है एक बार आपको वापस से स्टार्ट कर लेना है। स्टार्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपको बायोस के अंदर जाने के लिए एफ ट्वेल्व एफ टू ये प्रेस करना है। ठीक है, मेरे यहाँ पर laptop पर एफ टू प्रेस किया तो यहाँ पर ये बायोस ओपन हो जाएगा। अगर हो सकता है आपके laptop के अंदर एस्केप बटन या फिर एफ टू या फिर एफ ट्वेल्व, ठीक है, या फिर डिलीट बटन से भी आप बायोस के अंदर जा सकते हो। तो फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर बूट ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको मेक श्योर करना है कि जो ये तीन ऑप्शन है यहाँ पर ये लास्ट वाला ऑप्शन आपका चेक होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर माउस को लेके जाएंगे, सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो आपका डेट और टाइम है वो करंट डेट टाइम के हिसाब से आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो हमारा डेट और टाइम है यहाँ पर बारह एक और 2023 दिखा रहा है। आपको आपको राइट टाइम जो अभी आपका टाइम हो रहा है वह बस वही आपको यहाँ पर सिलेक्ट करने कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा नीचे की तरफ आ, आपको आना है। यहाँ पर थोड़ा नीचे की तरफ हम लोग इसको यहाँ पर माउस से नीचे की तरफ लेके जाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको साटा ऑपरेशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, disabled, A H C I and RAID on. तो आपको यहाँ पर जो ये लास्ट वाला ऑप्शन है यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है। अगर यहाँ पर येस कर दीजिए इसको, अगर यहाँ पर रेड ऑन ऑप्शन आपका यहाँ पर शो नहीं हो रहा है तो आपको A H C I option select कर लेना है। ठीक है, इन दो ऑप्शन में से आपको एक ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको थोड़ा नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपका जो ये ऑप्शंस है आप एक बार चेक कर लीजिए, ये ऑप्शन आपके यहाँ पर सिलेक्ट होने चाहिए एच डीज। और उसके बाद आपको क्या करना है, अप्लाई चेंजेस पर क्लिक कर देना है।
यहाँ पर एक डायलॉग आपके सामने ओपन हो जाएगा, यहाँ पर ओके कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर एक एग्जिट का बटन मिलेगा आपको राइट साइड में, जस्ट आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो आपका laptop या डेस्कटॉप एक बार रिस्टार्ट हो जाएगा। तो अभी हम लोग चेक करेंगे कि जो हमारा जो error आ रहा था अभी आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम लोगों को वो error अभी नहीं आया है। अगर इससे भी आपका प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा है तो आपको क्या करना है, जो आपका एचडीडी है, आपका जो हार्ड ड्राइव है, एक बार उसको आपको वापस से निकाल कर अच्छे से साफ़ करके क्लीन करके वापस से लगा के आप चेक कर सकते हो। हो सकता है आपका कोई पिन लूज हो गया हो आपके laptop या डेस्कटॉप के अंदर। सो फ्रेंड्स आई होप आपका प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो गया होगा। अगर आपका प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो गया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और बेल आइकन दबाना ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.